आज का वीडियो बिगनर्स के लिए, जहां मैं बताऊंगा कि domain name को कैसे परचेज करना है india में UPI पेमेंट के थ्रू, कौन सी बेस्ट वेबसाइट है, कहां से आप लोग परचेज कर सकते हो, मैंने कौन सी वेबसाइट से परचेज किया है, क्या पूरा स्टेप रहेगा पेमेंट से लेकर के आखिरी सेटअप तक, सब कुछ बताऊंगा आज के इस वीडियो में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैंने वेब होस्टिंग, ब्लॉगिंग, डोमेन से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं। आज का video is for beginners, so without any further delay let's get started. तो डोमेन के लिए हम लोग आज की जो वेबसाइट यूज़ करेंगे वो रहेगी होस्टिंगर। तो सबसे पहले मैं होस्टिंगर पे चले जाता हूँ। ये लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा, आप लोग जा सकते हो वहाँ से भी। एंड इसके बाद we will go to domain name. आपको domain name लेना है तो will just directly go here. इसके बाद जो भी आपका domain name है पहले वो आपको सर्च करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि वो अवेलेबल है कि नहीं है। जैसे Kripesh dot com, now this domain name is not available. मैंने सर्च किया है, कृपेश डॉट आई ओ अवेलेबल है, जिसकी प्राइस अप्रॉक्सीमेटली साढ़े तीन हज़ार की है। Kripesh dot com is already taken, तो मैं इसको यहाँ पे नहीं ले सकता हूँ। अब यहाँ पर मुझे दूसरा domain name देखना पड़ेगा। मैं Kripesh two dot com search कर लेता हूँ, अगर वो अवेलेबल होगा तो आई कैन परचेज दैट। तो इस तरीके से पहले अपने यहाँ पे domain name देख लो, जो भी आपको पसंद आए वो वाला पहले यहाँ से सर्च करके देख लो। प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो हर डोमेन एक्सटेंशन की प्राइसिंग यहाँ पे अलग रहेगी। जैसे डॉट इन की है, डॉट कॉम की है, डॉट ऑनलाइन की है, ये सब डोमेन एक्सटेंशन में आते हैं जिससे डोमेन खत्म होता है। Kripesh dot com, Kripesh dot in, Kripesh dot X Y Z, इन सब की यहाँ पे प्राइसिंग अलग रहेगी। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि हर वेबसाइट यहाँ पे अपनी डिफरेंट प्राइसिंग रखती है। गोडैडी की अलग है, होस्टिंगर की अलग है, नेमचीप की अलग है, डायना डॉट की इज़ डिफरेंट। तो हमेशा सबसे सस्ती वाली पे मत जाना। बहुत बार यहाँ पे डोमेन वेबसाइट्स बंद भी हो जाती हैं, तो अगर जो नई है, रेपुटेटेड नहीं है, एस्टैब्लिश नहीं है, तो उन वेबसाइट्स की तरफ मत जाना। बहुत सारे बिगनर्स ये गलती कर देते हैं कि यार डॉट कॉम डोमेन वो मुझे निन्यानवे रुपये में दे रहा है, बट वो बाद में अगर वो वेबसाइट बंद हो जाती है तो बहुत यहाँ पे दिक्कत जाती है। मैंने देखे हैं ऐसे सिनेरियोज, इसीलिए मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कि किसी एस्टैब्लिश प्रोवाइडर की तरफ ही जाना, और होस्टिंगर उन्हीं में से है। गोडैडी भी एक अच्छा ऑप्शन है UPI पेमेंट के लिए, लेकिन गोडैडी में प्राइसिंग मुझे थोड़ी ज़्यादा लगती है और बहुत सारी चीज़ें अपसेल करते हैं, कंफ्यूज बहुत करते हैं वो लोग कस्टमर्स को, इसलिए हम लोग यहाँ पे होस्टिंगर का यूज़ कर रहे हैं। Now coming back to the screen, अब यहाँ पे आपको मैं एक domain name ले लेता हूँ, K P test host eight dot I C U. This is my domain name. यहाँ पर मैं इसको सर्च करता हूँ एंड आई सी यू मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि इसकी प्राइसिंग कम है और मुझे सिर्फ आपको यहाँ पे शो करने के लिए चाहिए। बट अगर आपको कोई ब्रांडेबल domain name चाहिए तो गो फॉर डॉट कॉम या डॉट इन या डॉट आई ओ, वैसे एक्सटेंशन की तरफ जाओ। डॉट आई सी यू वगैरह ये सिर्फ टेस्टिंग के लिए होते हैं और स्पैमी वेबसाइट्स के लिए होते हैं, ऐसे सस्ते डोमेन्स की तरफ मत जाना। तो यहाँ से आप लोग पीरियड सेलेक्ट कर सकते हो कि कितने साल के लिए आपको चाहिए। हर साल आपको इसको रिन्यू करना पड़ेगा। रिन्यूअल की प्राइसिंग यहाँ पे डिफरेंट रहती है, चेंज भी होती रहती है। ये सिर्फ इनिशियल प्राइसिंग है, नेक्स्ट ईयर मुझे इसकी अप्रॉक्सीमेटली ग्यारह सौ रुपये देने पड़ेंगे if I want to renew this domain name. ठीक है, इसके बाद हम लोग यहाँ पे नीचे आ जाएंगे। उसके बाद आपको अपना यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कर देना है, तो you can enter your email, you can enter the password and then here you can select UPI option. India में UPI सभी के पास है, इसलिए यहाँ पे UPI सेलेक्ट करेंगे। नाम वगैरह आप लोग अपना डाल सकते हो। यहाँ पर आपको फ्री हुइज प्रोटेक्शन मिल रहा है, विच इज़ गुड.
एंड ह्यूज प्रोटेक्शन क्या होता है कि कोई भी यहाँ पर आपकी वेबसाइट की डिटेल्स है, डोमेन की डिटेल्स है कि कौन इसका ओनर है, क्या उसका फ़ोन नंबर है, क्या ईमेल है, वो रिवील नहीं कर पाती है जनरल पब्लिक। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी डिटेल्स एंटर करनी है, क्योंकि ये नया अकाउंट है तो ये आपको फर्स्ट टाइम एंटर करना पड़ेगा। And if you have GST number, तो ये जो टैक्स है डॉलर रुपीज़ थर्टी थ्री का, you can claim that as well. यहाँ पर अपना कंपनी का नेम और जीएसटी नंबर एंटर कर दोगे तो ये आपका जीएसटी इनवॉइस जनरेट हो जाएगा। एक बात ध्यान में रखने वाली ये है कि जीएसटी नंबर है तो अभी ही डाल देना, बाद में डालोगे तो वो काम नहीं करेगा। आपको जीएसटी नंबर अभी स्टार्टिंग में ही डालना पड़ेगा for the invoice. Coupon code पे आया हुआ कूपन कोड कृपेश, लेकिन ये सिर्फ वेब होस्टिंग पे ही काम करता है, domain name पे काम नहीं करेगा। तो अगर आप लोग वेब होस्टिंग परचेस करते हो वाया माई लिंक तो you can use my coupon code Kripesh, ताकि वो आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर टेन परसेंट का ऑफ मिल जाए। Submit secure payment. Now UPI के लिए I need to give my phone number and UPI ID as well. Now यहाँ पर मैंने अपना फ़ोन और UPI आईडी डाल दिया है। I click continue. इसके बाद ये कह रहा है कि चार्ज इतने का रहेगा, लेकिन ये एक मैंडेट क्रिएट करेगा थर्टीन हंड्रेड का, ताकि ये ऑटोमेटिकली नेक्स्ट टाइम इसको पेमेंट ये खुद ही कर दे अपने आप से। बट इसको हम लोग यहाँ पे कैंसिल भी कर सकते हैं। आपके पास फ़ोन पे का ऐप हो या जिस जो भी ऐप हो उस पर मैंडेट्स आपको दिख जाएंगे। वो भी कैसे कैंसिल करना है वो भी मैं भी आपको आगे बता दूंगा। कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। तो ये रहा इनका ऑटो पे का मैंडेट, कुछ इस तरीके से आएगा। अभी यहाँ पे तेरह सौ लिखे हैं, लेकिन इतने मेरे डिडक्ट नहीं होंगे, सिर्फ कम ही होंगे। I just have to set auto pay. तो यहाँ पर मेरी पेमेंट हो गई है और मेरे सिर्फ अप्रॉक्सीमेटली सिर्फ वन ट्वेंटी टू ही कटे हैं। पहले अब हम लोग इसको सेटअप कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कि मैंडेट को कैसे हटाना है फ़ोन पे ऐप पे। यहाँ पे india को सिलेक्ट किया है, पर्सनल, ठीक है, नेक्स्ट स्टेप, कॉन्टैक्ट डिटेल्स, ठीक है, ठीक है, ठीक है, फिनिश registration. अच्छा, ये सब यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पे कुछ भी डाल देता हूँ, आप लोग अपने हिसाब से ही, मतलब जो सही इन्फॉर्मेशन है वही डालना, ताकि प्रॉब्लम नहीं जाए इन फ्यूचर, क्योंकि ये सिर्फ मेरा ऐसे ही है डेमो के लिए। उसके बाद ये आपसे पूछेगा कि आपको यहाँ पे वेबसाइट बनानी है कि नहीं बनानी है, तो we will say skip, I don't need a website. अगर सिर्फ आपको domain name लेना है तो। तो ये है पेंडिंग वेरिफिकेशन, ठीक है, ये आपको वेरीफाई करने का एक ईमेल वगैरह आ जाएगा। Once you verify your email, उसके बाद ये सब यहाँ पे सेटअप हो जाएगा। ऑटो रिन्यूअल को आप लोग ऑफ कर सकते हो। I am planning to renew services manually, submit and disable auto renew. अब हम लोग यहाँ पे होम पे जाएंगे, मैं इसको बताता हूँ कि मैनेज कैसे करना है। होम पे आपको ये डोमेन सेक्शन में मिल जाएगा, जो भी आपका domain name परचेज किया हुआ है। We will go to here manage, and फिर वापस से ये सेम सर्वर पैनल खुल जाएगा। We will go DNS name servers. यहाँ पर जो आपके नेम सर्वर्स है, जो भी कंपनी आपको होस्टिंग कंपनी नेम सर्वर्स देती है आपके, फॉर एग्जांपल अगर हम लोग साइट ग्राउंड या केमी क्लाउड के यूज़ कर रहे हैं तो केमी क्लाउड से आपको नेम सर्वर्स मिलेंगे। आपको यहाँ पे चेंज नेम सर्वर्स पे क्लिक करना है, you need to click on change name servers, और वो जो दोनों तीनों आपको मिले हैं वो यहाँ पे पेस्ट करके सेव कर देना है। इससे इस डोमेन का लिंक हो जाएगा आपके होस्टिंग प्लान से।
ये इंपॉर्टेंट रहता है कि जहाँ पर भी आपको अपना domain name रीडायरेक्ट करना हो उसके नेम सर्वर्स को आप लोग चेंज कर दो। और DNS रिकॉर्ड्स भी रहते हैं, अगर अभी स्टार्टिंग है तो DNS रिकॉर्ड्स अभी मत जाना उसमें ज़्यादा, लेकिन अगर आपको सीखना ही है डोमेन के बारे में इनफैक्ट सीखना है तो जस्ट गो टू यूट्यूब, और मैंने यहाँ पे डोमेन के बारे में बहुत सारी बातें करी हैं, Kripesh Adwani domain ये सर्च कर लेना तो आपको बहुत सारे डोमेन रिलेटेड टॉपिक्स मिल जाएंगे कि डोमेन रजिस्ट्रार कौन सा है, चीप में कौन से अच्छे डोमेन है, क्यों नहीं लेने चाहिए, और अच्छे डोमेन नेम्स को कैसे ढूंढें, एआई टूल्स क्या है ढूंढने के लिए, चीप डोमेन नेम्स कौन से रहते हैं, डोमेन एक्सपायर हो जाए तो क्या होता है, और बहुत सारे यहाँ पर और भी है DNS रिलेटेड है, जैसे Kripesh Adwani DNS search करोगे तो you will get my guide also. तीन साल पहले मैंने बनाई थी, आज भी उतनी ही रेलिवेंट है। और अगर आप लोगों को और एडवांस में जाना है तो learn also about DMARC, DMARC का भी ट्यूटोरियल मैंने रिसेंटली बनाया था। अगेन इसको यहाँ पर एक बार में मत देखना, पहले बेसिक से स्टार्ट करना, समझो डोमेन होस्टिंग क्या है, उसका भी वीडियो है मेरे चैनल पे, उससे समझो, फिर डोमेन को खरीदो, फिर यहाँ पर आप लोग उसके DNS के बारे में समझो, डीमार्क के बारे में समझो, कैसे उसको यहाँ पर यूज़ करते हैं ताकि आपका domain name ब्लैक लिस्ट नहीं हो, वाइट लिस्ट ही रहे। तो धीरे धीरे सब यहाँ पे आप लोग सीख सकते हो, सबके यहाँ पे वीडियोस बनाए हुए हैं। आप यहाँ पर मैं फ़ोन पे यूज़ कर रहा हूँ तो उसके थ्रू मैं एग्जांपल दे देता हूँ। We will go here and then will go down. यहाँ पर आपको पेमेंट management के अंदर ऑटो पे का एक ऑप्शन दिख रहा है, उस पर क्लिक करना। इसके बाद ये hostinger जो आपको दिख रहा है, क्योंकि hostinger का मैंने आज ही मैंडेट यहाँ पे क्रिएट किया है, तो पेमेंट सक्सेसफुल, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग नीचे आ जाएंगे and then you will click delete auto pay और डिलीट ऑटो पे पे confirm. Auto pay has been deleted, ठीक है। Your mandate is successfully cancelled, mail भी आ गया है मुझे। सो आई होप यहाँ पर आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो थम्स अप जरूर दे देना। सारे रेलिवेंट लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे। To support my channel you can use the links from the description section below. And that's it. I will see you guys in the next one. Good bye.